नमस्कार, Zero Se Genius Tak की एक और नए स्पेशल वीडियो क्विज टेस्ट में स्वागत है आपका। आज के इस वीडियो क्विज टेस्ट में हम लोग जीके जीएस के 21 इंपॉर्टेंट सवालों को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, लोकसभा के महासचिव की नियुक्ति कौन करता है? राइट आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर टू है, ओम बिरला लोकसभा के डैशवें अध्यक्ष हैं। राइट आंसर हो जाएगा अठारहवें अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, लोकसभा के महासचिव कौन है? आंसर हो जाएगा उत्पल कुमार सिंह। इंपॉर्टेंट है। आगे सवाल है, वर्तमान में राज्यसभा के पदेन सभापति कौन है? सही आंसर होगा वेंकैया नायडू। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कबड्डी में प्लेयर्स की संख्या कितनी होती है? आंसर होगा सात सात होती हैं। लोकसभा का नेता कौन होता है? आंसर होगा प्रधानमंत्री। क्वेश्चन नंबर सेवन, संविधान में लोकसभा के सदस्यों की मूल संख्या कितनी है? आंसर होगा पाँच सौ बावन। क्वेश्चन नंबर एट है, वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं? आंसर होगा पाँच सौ पैंतालीस। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? लोकसभा सदस्यों की संख्या सबसे अधिक किस राज्य में है? आंसर होगा उत्तर प्रदेश। कितने हैं? तो अस्सी। क्वेश्चन नंबर टेन, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? आंसर होगा महाराष्ट्र। कितना है? तो अड़तालीस। क्वेश्चन नंबर इलेवन, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? आंसर हो जाएगा पच्चीस वर्ष और राज्यसभा के लिए तीस वर्ष। ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, वित्तीय बिल कहाँ पास हो सकता है? वित्तीय बिल कहाँ पास हो सकता है? आंसर होगा लोकसभा में। आगे सवाल है, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध कब लड़ा गया? आंसर हो जाएगा वर्ष 1540 ईस्वी में। आगे सवाल है, कन्नौज का युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया? आंसर हो जाएगा शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच लड़ा गया। आगे सवाल है, कन्नौज के युद्ध में विजय किसे प्राप्त हुआ? आंसर हो जाएगा शेर शाह सूरी। आगे सवाल है, महाभारत का एक दूसरा नाम है जय संहिता का युद्ध कितने दिनों तक चला था? आंसर होगा अठारह दिनों तक। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसके शासनकाल में हुआ? आंसर हो जाएगा अकबर के शासनकाल में। ये सभी सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे सवाल है, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया? आंसर हो जाएगा अकबर के कहने पर फैजी और बदायूनी ने किया था। आगे सवाल है, इंद्रावती नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। क्वेश्चन नंबर बीस है, वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ के राजधानी कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा, उसका नया नाम चेंज हो गया है, पहले था रायगढ़, रायपुर, अब उसका नाम चेंज हो गया है। नाम क्या है जी? ये इंपॉर्टेंट है, अटल नगर। वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ के राजधानी कहाँ है? अटल नगर। आगे सवाल है, महाभारत के रचयिता कौन है? आंसर होगा महर्षि वेद व्यास। आगे आपके लिए एक सवाल है, संसद का निम्न सदन एवं उच्च सदन क्रमशः है। यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। और वीडियो पसंद आया तो अपने मित्रजनों में जरूर शेयर कर दीजिए, सुबह के टाइम है। और पिछले वीडियो को नहीं देखे तो आप देख लीजिए। हमारे साथ रेगुलर रहिए, जो भी वीडियो अपलोड होता है उसे अवश्य देखिए। हम वही सवाल आपसे पूछेंगे जो आपके एग्जाम में आ सके, तो पूरे इम्पोर्टेंट सवाल को ही आपसे पूछेंगे। तो चलिए फिर अगला वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत।